हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं काफ़ी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, Godavari Biorefineries का आईपीओ कल की तारीख में ये आईपीओ ओपन होने वाला है। तो इस वीडियो के अंदर हम रिव्यू करेंगे, अप्लाई करना चाहिए नहीं करना चाहिए, सारी चीज़ें क्लियर करूंगा। डिसीजन आपको अपनी रिस्क अपना एनालिसिस लगा के बनाना है। तो ये आईपीओ तेईस से लेकर पच्चीस अक्टूबर के बीच में ओपन रहेगा। तो सबसे पहले इसका ग्रे मार्केट का प्रीमियम और Anchor List के बारे में जानेंगे, इससे हमें थोड़ा बहुत लिस्टिंग गेंस का अंदाजा हो पाएगा। फिर इस कंपनी की डिटेल्स के बारे में जानेंगे, मतलब कंपनी क्या काम करती है, कौन से सेक्टर की कंपनी है, फ्यूचर कैसा रह सकता है। फिर इसके फाइनेंशियल्स और Fundamentals के बारे में जानेंगे, मतलब कंपनी प्रॉफिट मेकिंग है या लॉस मेकिंग कंपनी है और अपने जो भी कंपटीटर्स वगैरह है उनसे महंगी है या सस्ती है। फिर इस आईपीओ की डिटेल्स के बारे में जानेंगे। अंत में हम जानेंगे कि क्या इस आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए नहीं करना चाहिए, करे तो लिस्टिंग गेंस के हिसाब से या लॉन्ग टर्म के हिसाब से। सारी चीजें हम क्लियर करेंगे इस वीडियो के अंदर। और वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, Telegram, WhatsApp चैनल, Instagram पर भी फॉलो कर लीजिए ताकि छोटा मोटा अपडेट जानकारी वहां पर आपको मिलती रहे। तो सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर, फ्री में डीमेट अकाउंट वगैरह खुलवाना है तो उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको मिल जाएगी। तो सबसे पहले बात करें GMP की, तो GMP अभी देखिए ओपन नहीं हुई है, ना ही कोई इसकी डिमांड वगैरह बता रही है। अगर देखिए आज मार्केट भी आज डाउन था, इंडिया आईपीओ की लिस्टिंग नेगेटिव हुई, तो इस कारण क्या है कि अभी जीएम पर भी इफेक्ट, GMP पर इफेक्ट देखने को मिला है। ऑलरेडी इसकी डिमांड थी ही नहीं और अभी तो आज की तारीख में भी कोई भी डिमांड नहीं बता रही है। हाँ, कुछ ग्रे मार्केट के अंदर कुछ डिमांड वगैरह आती है तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा, इसीलिए हमसे जुड़े रहिए। फिर Anchor List, Anchor List आज आ जाएगी, कोई वीडियो लाइव होने तक भी आ जाएगी, बट अभी तक नहीं आई है। तो मैं क्या कि कल की तारीख में आपके साथ डिस्कस कर लूंगा। जो सारे आईपीओ का एक साथ वीडियो आता है ना, उसके अंदर हम डिस्कस कर लेंगे कि भाई इसकी Anchor List कैसी आई है। मुझे उम्मीद है कि Anchor List में एक दो अच्छे नाम आने चाहिए, क्योंकि इसका जो सेक्टर है वो अच्छा है, तो कुछ एक दो नाम हो सकता है कोई बड़े आ सकते हैं। फिर इस कंपनी की डिटेल्स के बारे में जाने तो कंपनी उन्नीस सौ छप्पन नाइनटीन फिफ्टी सिक्स के अंदर इनकॉर्पोरेट हुई थी। करीब करीब अड़सठ साल, सिक्सटी एट ईयर्स हो गए हैं अपने ही सेक्टर के अंदर, मतलब काफी पुरानी कंपनी है, एक्सपीरियंस कंपनी है। ये कंपनी क्या है कि एथेनॉल बेस्ड केमिकल बनाती है, एथेनॉल मैन्युफैक्चर करती है। उसके अलावा काफ़ी सारी केमिकल्स वगैरह मैन्युफैक्चर करती है, जो कि दवाइयों के अंदर, कॉस्मेटिक्स के अंदर, फ्लेवर, फ्रेग्रेंस के अंदर, फ्यूल के अंदर, जो ये पेट्रोल वगैरह उसके अंदर ये चीज़ें काम में आती है। और आपको पता है कि अभी पेट्रोल डीजल वगैरह इनके अंदर भी कुछ एथेनॉल का कुछ पार्ट मिक्स किया जाता है, तो इन चीज़ों में ये चीज़ें काम आती है। इसी कारण शुगर से जो एथेनॉल बनाने वाली कंपनीज है उनके दाम भी बढ़े थे, आपको पता होगा। तीस जून दो हज़ार चौबीस तक पाँच सौ सत्तर किलो लीटर पर डे की कैपेसिटी है इसकी एथेनॉल प्रोडक्शन की। ये जो आरएचपी में लिखा है वो मैं आपको बता रहा हूं। और ये लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है एमपीओ। एमपीओ मतलब माइलो पैराऑक्साइड। अब ये क्या केमिकल्स वगैरह होते हैं, तो ये पूरे वर्ल्ड के अंदर एमपीओ का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है। और ये एमपीओ वगैरह दवाइयों वगैरह के अंदर काम में आते हैं। जहां तक मैंने रीड किया है तो कुछ जर्म्स वगैरह होते हैं, किसी और मतलब पार्टिकल या केमिकल के साथ मिला के इसको जर्म्स वगैरह जो बॉडी के अंदर होते हैं उनको मारने के लिए काम में लिया जाता है।
और बाकी ज़्यादा डिटेल्स में तो नहीं पता, बस ये चीज़ आपको समझा रहा हूँ। एमपीओ का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है पूरे वर्ल्ड के अंदर। प्रोडक्ट लिस्ट की बात करें तो bio based chemical, ethanol, sugar और पावर से रिलेटेड ये प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चर करती है। और ये जो प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चर करती है, जैसा मैंने आपको बताया कि भाई दवाइयों के अंदर काम में आते हैं, फ्लेवर के अंदर, फ्रेग्रेंस के अंदर काम में आते हैं, पावर जनरेशन में काम आते हैं, फ्यूल के अंदर काम में आते हैं। फ्यूल के अंदर जैसे एथेनॉल मिक्स कर वगैरह करते हैं पेट्रोल वगैरह के अंदर, उसके अंदर काम में आते हैं। और इसके बाद आज की तारीख में अट्ठारह पेटेंट है, मतलब इनका रिसर्च एंड डेवलपमेंट टीम भी है, अठारह पेटेंट इनके हो रखे हैं। और बड़े बड़े क्लाइंट्स हैं इसके, जो शुगर जिसके अंदर एथेनॉल वगैरह काम में आती है, जैसे एक क्लाइंट बड़ा नाम बताऊँ तो कोका कोला भी है। और 20 प्लस कंट्रीज में इसके प्रोडक्ट जो हैं एक्सपोर्ट किए जाते हैं, ऑस्ट्रेलिया, यूएसए, चाइना, जर्मनी, ऐसी काफ़ी काफ़ी सारी कंट्रीज में। इसकी टोटल दो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स हैं, एक तो कर्नाटका, एक महाराष्ट्र के अंदर। तो देखिए ओवरऑल जो लग रहा है कि भाई सेक्टर वगैरह तो अच्छा है, ये जो सेक्टर है एथेनॉल वगैरह है या उसके रिलेटेड केमिकल्स हैं, तो ये सेक्टर अच्छा है। अब बाकी सारी चीज़ें भी देखते हैं। फाइनेंशियल्स देखें दो हज़ार बाईस से दो हज़ार चौबीस तक दिए गए हैं। अगर इसके एसेट्स देखते हैं तो एसेट्स के अंदर साल दर साल ग्रोथ है, ये अच्छी बात है। अब दिक्कत कहाँ आ रही है? दिक्कत आ रही है रेवेन्यू के अंदर। रेवेन्यू जो है मतलब देखा जाए तो घटा है। दो हज़ार बाईस के अंदर था सत्रह सौ नौ करोड़, दो हज़ार चौबीस के अंदर हुआ सत्रह सौ एक करोड़, तो डाउन हुआ है। और दो हज़ार तेईस में था दो हज़ार करोड़। तो रेवेन्यू में अप्स एंड डाउन्स देखने को मिल रहे हैं। ये किसी भी कंपनी के लिए नेगेटिव होता है। रेवेन्यू थोड़ा थोड़ा करके बढ़ना चाहिए, जैसे सौ करोड़ का तो एक सौ पाँच होना चाहिए, फिर एक सौ दस हो, तो ऐसी ही कंपनीज को मार्केट पसंद करता है, बड़े इन्वेस्टर्स भी पसंद करते हैं। प्रॉफिट उन्नीस करोड़ से बारह करोड़ रुपए हुआ है। प्रॉफिट मार्जिन अगर निकाले तो एक परसेंट से कम निकल कर आते हैं। पहले एक परसेंट थे, अब एक परसेंट से भी कम है। तो ये तो बहुत ज़्यादा नेगेटिव पॉइंट है। इतने कम मार्जिन में कोई भी बिजनेस करना भी थोड़ा मुश्किल है, सर्वाइव करना मुश्किल है। फिर इसकी नेटवर्थ बढ़ी है, इसके बाद में रिजर्व्स चार सौ बत्तीस करोड़ रुपए के हैं, इसके ऊपर बोरोइंग सात सौ तीन करोड़ रुपए की है और डेट टू इक्विटी रेशियो तीन का निकल कर आता है, मतलब बहुत ज़्यादा है। अगर किसी कंपनी की बात करें तो डेट टू इक्विटी रेशियो पॉइंट फाइव से भी कम होना चाहिए तो, तो ठीक है, तो, तो फिर भी संभलने जैसी स्थिति है। एक होता है तो बहुत चिंताजनक है, तीन है तो और ज्यादा चिंताजनक है। हालांकि ये बात अच्छी लगी कि इसके बाद रिजर्व कैश है थोड़ा और दो सौ चालीस करोड़ रुपए इसका डेट चुकाने के अंदर काम में लेगी, जो आईपीओ से पैसे जुटाएगी। उसके बाद थोड़ा सा डेट कम हो जाएगा, बट डेट बहुत ज्यादा है। बाकी आरओई और आरओसी नेगेटिव है एफ वाई ट्वेंटी फाइव के हिसाब से। एफ वाई ट्वेंटी फोर के हिसाब से देखेंगे तो आरओई आरओसी पॉजिटिव निकल कर आएगी, बट आरओई आरओसी कम होगी। फिर पीई देखें एक सौ बीस का निकल कर आता है एफ वाई ट्वेंटी फोर के हिसाब से। एफ वाई ट्वेंटी फाइव के हिसाब से निकालेंगे अभी, अभी का रिजल्ट तो क्या है कि नेगेटिव ही निकल कर आएगा, बट अभी पूरा रिजल्ट साल का आना बाकी, तो हम साल का पूरा देखें तो एक सौ बीस का इसका पी निकल कर आता है। और अदर्स जो इसके पीयर कंपेटिटर्स हैं, जैसे बलरामपुर चीनी आपने नाम सुना होगा, और लक्ष्मी ऑर्गेनिक है, फिर धमपुर शुगर है, तो ये से काफ़ी बड़ी कंपनी है रेवेन्यू के मामले में। तो ये जो कंपनी है Godavari Biorefineries काफ़ी छोटी है उनके मुकाबले, बट इसका पी है प्राइस टू अर्निंग्स रेशियो एक सौ बीस का। और अदर प्लेयर्स उनका पी है पंद्रह से लेकर अठहत्तर का, फिफ्टीन से लेकर सेवेंटी एट के बीच में।
तो उनसे बहुत ज़्यादा महंगी कंपनी है। उसका रीज़न भी ये है कि इसका प्रॉफिट मार्जिन कम है, अर्निंग्स पर शेयर बहुत ज़्यादा कम है, इस कारण पी थोड़ा ज़्यादा निकल कर आ रहा है। बाकी अर्निंग्स पर शेयर बढ़ेगा, इसका प्रॉफिट मार्जिन बढ़ते हैं तो पी हमें नॉर्मल नज़र आएगा। तो दिक्कत यही है, फाइनेंशियली फंडामेंटली वीक है और वैल्यूएशन वाइज थोड़ी सी महंगी है। फिर इस आईपीओ की डिटेल्स के बारे में जानें तो 23 से लेकर 25 अक्टूबर के बीच में आईपीओ ओपन रहेगा। फेस वैल्यू है दस रुपये पर शेयर। प्राइस बैंड तीन सौ चौंतीस से लेकर तीन सौ बावन रुपये के बीच में बयालीस शेयर्स का ये लॉट है। प्राइस बैंड अभी अर्निंग्स पर शेयर के कारण महंगा नजर आ रहा है। बाकी अगर इसकी अर्निंग्स वगैरह अच्छी थी, प्रॉफिट अच्छे होते तो ये प्राइस बैंड ठीक नजर आता। अगर मुझे लगता है ये ठीक होते ना तो इससे महंगा प्राइस बैंड लेके आता। कंपनी ऐसा ही कर रही है, मतलब महंगी चीज बेचेगी, सस्ते में तो बेचेगी नहीं। ये तो क्या है कि इसके फाइनेंशियल वीक है, इस कारण प्राइस बैंड थोड़ा सा ठीक रखा है। इश्यू साइज है टोटल पाँच सौ चौवन करोड़ रुपए का। इसके अंदर फ्रेश इश्यू है तीन सौ पच्चीस करोड़ रुपए के और उसमें से दो सौ चालीस करोड़ रुपए डेट चुकाने के अंदर, बाकी जनरल कॉर्पोरेट पर्पज के अंदर पैसा काम में आने वाला है। ओ एफ एस है दो सौ उनतीस करोड़ रुपए का, मतलब इतनी हिस्सेदारी जो है प्रमोटर सेल करने वाले हैं। अभी प्रमोटर्स की हिस्सेदारी है इक्यासी परसेंट की, बाद में हो जाएगी तिरसठ परसेंट की, मतलब लगभग अठारह परसेंट जैसी हिस्सेदारी सेल कर रहे हैं। रिटेल पोर्शन है पैंतीस परसेंट का। लिस्टिंग डेट है तीस अक्टूबर को और इकतीस को दिवाली है और काफ़ी जगह एक नवंबर को भी बता रही है, बट इकतीस को दिवाली है। तो ये हो गई पूरी आईपीओ की डिटेल्स। अब सबसे मेन सवाल ये आता है कि क्या इस आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, करे तो लिस्टिंग गेंस के हिसाब से या लॉन्ग टर्म के हिसाब से। तो देखिए चीज़ें मैं सारी क्लियर करूंगा, बट डिसीजन आपको अपनी रिस्क अपना एनालिसिस लगा के बनाना है। और उससे पहले Telegram, Instagram, फ्री में डीमेट अकाउंट सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। सबसे पहले अगर लिस्टिंग गेंस के हिसाब से जो पैरामीटर्स देखते हैं हमारे चार पैरामीटर्स जनरली जैज पैरामीटर्स हमारे देखते हैं। तो पहला है GMP. GMP तो वैसे अंदाज़ा होता है, बट अंदाज़ा तो लेके चलना ही पड़ेगा। GMP अभी कोई भी डिमांड वगैरह नहीं है ग्रे मार्केट के अंदर। दूसरा है Anchor List, जो कि अभी तक आई नहीं है, तो अभी हमें वेट करना चाहिए, कल की तारीख में इस पर भी अपडेट कर दूंगा। फिर तीसरा है वैल्यूएशंस। वैल्यूएशंस महंगी है, अभी जो इसकी अर्निंग्स है उस हिसाब से तो वैल्यूएशंस महंगी ही नज़र आ रही है। चौथा है सब्सक्रिप्शन। सब्सक्रिप्शन तो भाई एक दो दिन के बाद ही पता चल पाएगा, तो उससे क्या है कि सारी चीज़ें और क्लियर हो जाएगी, भाई एन आई आईज कैसा रिस्पॉन्स दे रहे हैं, रिटेलर्स कैसा रिस्पॉन्स दे रहे हैं, वो तो बाद में ही पता चलेगा। तो अभी थोड़ा संदेह है और अभी ओवरऑल जो डिमांड है वो भी कम है, तो अभी हमें वेट करना चाहिए और बाकी मैं अपडेट कर दूंगा आपको और फाइनल डिसीजन वगैरह का भी वीडियो दे दूंगा। बाकी डिसीजन आपको खुद को बनाना, आपको अप्लाई करना नहीं करना, आपको खुद को सोचना है। आप लोग क्या करेंगे कमेंट करके बता दीजिएगा। फिर लॉन्ग टर्म के हिसाब से तो इसके पॉजिटिव्स नेगेटिव्स देख लेते हैं। देखिए चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, डिसीजन आपको अपनी रिस्क अपना एनालिसिस लगा के बनाना है, मैं सब आपको जानकारी दे रहा हूँ। तो देखिए सबसे बढ़िया चीज़ मुझे जो लगी इस कंपनी के अंदर, सेक्टर इसका बहुत बढ़िया है, जो ये प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करती है, काफ़ी डिमांडिंग प्रोडक्ट्स हैं और इनकी डिमांड रहती है। और कभी जैसे सीज़न आता है, जैसे ये मतलब कभी भी अनाउंसमेंट होती है एथेनॉल को लेकर, तो ऐसे जो स्टॉक्स हैं उनके अंदर एकदम से तेज़ी देखने को मिलती है, और कुछ नेगेटिव अनाउंसमेंट होता है तो एकदम से गिरावट भी होती है, तो ये चीज़ भी है। तो सेक्टर बढ़िया है, इसके प्रोडक्ट लिस्ट वगैरह वो भी काफ़ी अच्छी है, और एमपीओ जो केमिकल है उसके अंदर ये लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरर है पूरे वर्ल्ड के अंदर। तो ये चीज़ें तो मुझे अच्छी लगी, बट नेगेटिव क्या लगा? नेगेटिव ये है कि फाइनेंशियली फंडामेंटली वीक है, फाइनेंशियली वीक है, रेवेन्यू के अंदर उतार चढ़ाव है, वो दिक्कत वाली बात है। प्रॉफिट मार्जिन एक परसेंट से कम है, अब इसके अंदर सर्वाइव करना भी मुश्किल होता है।
फिर डेट इसके ऊपर बहुत ज़्यादा है, डेट टू इक्विटी रेशियो तीन से ऊपर का निकल कर आता है। हालांकि आईपीओ के पैसे से कोई डेट चुकाएगी, बट फिर भी डेट तो काफ़ी ज़्यादा है। फिर वैल्यूएशंस हाई है। तो ये काफ़ी सारे नेगेटिव्स हैं। ये नेगेटिव्स मतलब बहुत ज़्यादा है। एक सेक्टर को छोड़ दें तो बाकी सब तो सारा नेगेटिव निकल कर आता है। तो थोड़ी हाई रिस्क कंपनी नजर आ रही है। ऐसा नहीं कि खराब कंपनी है, कंपनी नो डाउट अच्छी है, बट अगर ये अपने फाइनेंशियल भविष्य में सुधारती है, अपने फाइनेंशियल्स वगैरह के अंदर इंप्रूवमेंट लाती है, कुछ ऑर्डर्स वगैरह इसको मिलते हैं या कहीं से भी ऑर्डर वगैरह जुटाती है, भाई अगर मेहनत करेगी तो ऑर्डर भी मिल जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है कि ऑर्डर नहीं मिलेंगे। ऑर्डर मिलेगा तो रेवेन्यू बढ़ेगा, रेवेन्यू बढ़ेगा तो प्रॉफिट वगैरह के अंदर भी इंक्रीमेंट होगा। तो इस पर इसको काम करना पड़ेगा। अगर ये काम करती है फ्यूचर में प्रॉफिट मेकिंग बढ़िया बनती है, ज़्यादा प्रॉफिट जनरेट करती है, रेवेन्यू के अंदर सुधार देखने को मिलता है, तो अच्छी कंपनी ये साबित हो सकती है, क्योंकि इसके प्रोडक्ट जो है काफ़ी अच्छे हैं। तो फिलहाल के लिए अगर पर्सनली मेरा मुझे देखा जाए तो मैं अगर ऐसी कंपनी की लगाने की बजाय कोई स्ट्रांग कंपनी होगी उसके अंदर दाव लगाऊंगा, ये मेरा मतलब पर्सपेक्टिव रहेगा। भाई आगे देखेंगे कि भाई इसके अंदर सुधार आता है तो रिस्क लेंगे, रिस्क लेना है भाई, मेरा ऐसा नहीं कि भाई पैसा फ्री में पड़ा है उसको डाल दूं, और रिटेलर्स का भी ऐसा नहीं कि पैसा फ्री में पड़ा डाल दें, तो वो चीज़ है। तो उस हिसाब से आप डिसीजन बनाइएगा। आप लोग क्या करेंगे कमेंट करके बता दीजिएगा। बाकी फाइनल डिसीजन का वीडियो भी आपको मिल जाएगा। वीडियो देखने के बाद आपके अगर आपकी हेल्प हुई है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, कमेंट करके जरूर बताएं, ताकि क्या है कि मुझे भी मोटिवेशन मिलता रहे कि भाई वीडियो बनाना सक्सेसफुल है या नहीं है। तो Telegram, Instagram, फ्री में डीमेट अकाउंट, सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो के अंदर। कोई भी आप डिसीजन बनाएं, अपनी रिस्क अपना एनालिसिस लगा के बनाएं।